Hello friend, welcome to modern classes. दोस्तों आज इस क्लास के अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे रैंकिंग अर्थात श्रेणी परीक्षण। इसके अंतर्गत किस प्रकार के कंसेप्ट होंगे तथा इसके अंतर्गत बेसिक जानकारी क्या होगा, इस चीज़ को हम लोग देखेंगे तथा इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको भी हम लोग करने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों हम लोग आज का सेशन स्टार्ट करें उससे पहले एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। तो दोस्तों आइए आज का महत्वपूर्ण सेशन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम लोग देखते हैं रैंकिंग क्या, हम इस पर लिख दिए हैं आपको अच्छे प्रकार से समझ में आए। देखिए रैंकिंग क्या होती है दोस्तों, किसी व्यक्ति, वस्तुओं या स्थानों से किसी दूसरे व्यक्ति या एक से अधिक व्यक्ति, वस्तु, स्थानों को अन्य व्यक्ति या वस्तु स्थानों से उनके आकार के आधार पर या उनके स्थिति के आधार पर उनसे तुलना करते हैं। क्या करते हैं? उनसे तुलना करते हैं और तुलना भी स्थान या आकार के स्थिति पर ही की जाती है और इसी चीज़ को रैंकिंग कहते हैं। अगर शॉर्ट में कहें तो किसी भी वस्तु के आकार या व्यक्ति के स्थान के आधार पर अगर हम दूसरे दूसरे कोई वस्तु हैं उनकी स्थिति और आकार को तुलना करेंगे तो जो तुलना करने के बाद हमको स्थिति प्राप्त होती है वह रैंकिंग होता है। रैंकिंग में दोस्तों खासकर जैसे क्लास में हुआ, चाहे किसी कतार का हुआ या कहीं टिकट काउंटर हुआ, तो वैसी जगहों पे रैंकिंग अर्थात श्रेणी परीक्षण के लिए बहुत ही ज़रूरी इसके कंसेप्ट को जानना होता है। इससे रिलेटेड दोस्तों एग्जाम में बहुत क्वेश्चंस आते हैं। इससे रिलेटेड एग्जाम में जैसे बैंक हुआ, बैंक पीओ हुआ, या इससे रिलेटेड SSC का क्वेश्चन हुआ, अब तो इससे रिलेटेड बहुत सारे railway के अंदर भी क्वेश्चन आने लगे हैं। तो इसलिए इस पर आधारित जानकारी को, इससे रिलेटेड क्या कंसेप्ट है, इसको जानना बड़ा ही ज़रूरी है दोस्तों। देखिए अगर हम बात करें, अगर किसी क्लास की बात करें तो किसी क्लास में यदि पूछे किसी क्लास में राम का स्थान दाएं से अठारहवां तथा बाएं से बीसवां है, तो उस क्लास के अंदर कुल कि, कितने टोटल स्टूडेंट हो सकते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। तो इसके लिए आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दें। अगर टोटल आपसे पूछे क्लास के अंदर कितने बच्चे हैं, टोटल कितने बच्चे उपस्थित हैं, दाएं से या बाएं से उसका क्रमांक दिया हो, तो इस प्रकार के क्वेश्चन दे तो टोटल निकालने के लिए left plus right minus one. और लेफ्ट और राइट क्या होता है हम आगे आपको और बताएंगे। लेफ्ट और राइट कितने प्रकार से पूछ सकते हैं। लेफ्ट और राइट का मतलब हो गया बाएं से और दाएं से क्या क्रमांक है उस व्यक्ति का, उस आधार पर हम टोटल क्लास में कितने बच्चे उपस्थित हैं उनकी संख्या को हम लोग याद करते हैं। अगर यहीं से दोस्तों कुछ और सीखना चाहें, अगर मान लो लेफ्ट का स्थान पूछे, अगर लेफ्ट का स्थान पूछे कि जैसे कि राम का दाएं से कौन सा स्थान है, अगर इस प्रकार से पूछे या कह दे राम का बाएं से क्लास में कौन सा स्थान है, तो यहीं से टोटल निकाल सकते हैं।
तो इसके लिए करना क्या होगा, हमको लेफ्ट का पोजीशन ज्ञात करना है। तो अब करिए का टोटल को वहीं रखिए, टोटल हो गया, शॉर्ट में टी क्यों लिखते हैं, टोटल कहीं रखते हैं, और जितनी संख्याएं हैं राइट है और माइनस वन है उसको पक्षांतर करते हैं। जब पक्षांतर करेंगे तो इनका जो चिन्ह है बदल जाएगा, इसका चिन्ह प्लस है तो उस पक्ष में जाकर माइनस होगा और माइनस है तो क्या होगा, प्लस होगा। तो कहने का मतलब ये माइनस आर प्लस वन, यहाँ से एक फॉर्मूला और आपका बना। अगर यही कंडीशन आपका राइट का पूछ दे और राइट अर्थात दाएं का कंडीशन पूछ दे, राइट से पूछे तो आपका वही करना है कि राइट को पूछ रहा है तो हमको राइट को ही छोड़ना और इन दोनों को उस पक्ष में ले जाना है, अर्थात total equal total minus left plus one. ये आपके इस पे आधारित क्वेश्चन बनाएंगे और जब भी हम क्वेश्चंस करेंगे और ज़्यादा आपको क्लियर होगा। कुछ आपको हम जानकारी देना चाहते हैं दोस्तों कि कई बार पूछता है कि राम का आगे स्थान या पीछे से स्थान, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें दायां बायां दिया ही नहीं है, तो किस प्रकार से हम लोग जानें कि दाएं बाएं को और किस लैंग्वेज में और किस तरीके से कह सकता है, तो उससे रिलेटेड जानकारियां हैं उसको हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। देखिए इसके लिए तीन चार बातें हो सकती हैं। जैसे यहाँ पर आपको बता दें, यहाँ पर लेफ्ट लेफ्ट है, यहाँ पर राइट, लेफ्ट राइट दो होता है, ठीक ना, लेफ्ट राइट दो होता है। इनके लिए लेफ्ट और राइट के अलावा और क्या पूछ सकते हैं, जैसे अहेड कह दे, अ H E A D, ahead मतलब आगे से, क्या होगा, अहेड मतलब आगे से। अब इसी को अहेड कहा है तो इसी को लेफ्ट कहेंगे, लेफ्ट का मतलब अहेड हो गया। अगर राइट में इसे कहेंगे तो बिहाइंड होता है, B E H I N D, behind मतलब पीछे से, क्या हुआ, पीछे से। इसी को एक और कह सकता है, बिफोर कह सकता है, मतलब पहले से, before, B E F O R E. और इसी को कहेगा after, A F T E R, after से हो गया। या कहता है शुरू से स्थान, स्टार्टिंग से भी कहता है इसको, S T A R T, start अर्थात शुरू से, या फिर कह दे लास्ट, लास्ट। देखिए दोस्तों इन सारे चीज़ों का हम जो आपको बता रहे हैं ना, क्वेश्चन के अंदर उपयोग होंगे ही होंगे। जैसे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है कि राम का कक्षा में शुरू से स्थान बारहवां है तो अंतिम से स्थान अर्थात लास्ट से स्थान क्या हो सकता है, इस प्रकार से पूछेगा तो आपको यही लास्ट और शुरू रखना है, तो लेफ्ट और राइट को ही कंसेप्ट में रखना है। इसको कह सकता है कि आगे से राम का स्थान बारहवां है तो अर्थात बिहाइंड अर्थात पीछे से क्या हो सकता है। तो कहने का मतलब टोटल कंसेप्ट यहाँ पर यह हुआ दोस्तों कि ये हमें राइट और लेफ्ट की जगह पर इतनी बातें भी पूछ सकता है, इतनी बातें भी कहता है। तो इसलिए आपके नॉलेज में ये भी होना ज़रूरी है कि इसके अलावा ये भी हमको पूछता है, तो हमको इतना ध्यान देना होगा। तो हम अभी आपको जो कंसेप्ट बताए हैं तो हम आशा करेंगे दोस्तों आपको अच्छी प्रकार समझ में आया होगा। तो इससे आधारित कुछ क्वेश्चन है, आइए हम लोग उसको करते हैं। तो दोस्तों देखिए बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, थोड़ा हम लोग प्रयास करते हैं बनाने के लिए और क्वेश्चन के कंसेप्ट को समझ लेते हैं। इसमें क्या कहा, देखिए कहा है किसी कक्षा में राम का स्थान ऊपर से, अभी आया ना, ऊपर से दे दिया है, अब यहाँ दायां बायां नहीं दिया है, ऊपर से दिया है, ऊपर से तेरहवां है तथा नीचे से पंद्रहवां है, तो कक्षा में कुल टोटल विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करना है। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन बहुत ही दोस्तों पूछे जाते हैं railway के अंदर चाहे SSC के अंदर। तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, बिल्कुल कंसेप्ट को आप समझ समझ गए होंगे जो भी बताए हैं, तो आप आसान से बना सकते हैं। हम बताए थे टोटल निकालने के लिए, टोटल टोटल के लिए बोले थे left plus right minus one, यही कंसेप्ट आपको बताए हैं। तो लेफ्ट और राइट क्या होगा, ऊपर और नीचे का क्रमांक दिया गया है, तो इससे आपको बिल्कुल नहीं घबराना। ऊपर और नीचे कह दे तो क्या होगा, या आगे पीछे कह दे या दाएं बाएं कह दे, उससे कोई मतलब नहीं है, दोनों का मतलब ये लेफ्ट और राइट। यहाँ तक क्लियर हुआ ना। तो हमसे टोटल विद्यार्थियों की संख्या पूछा है, तो आप देख लीजिए ऊपर से पूछा है अर्थात लेते हैं <clears throat> लेफ्ट अर्थात तेरहवां लेते हैं, फिर बोला है नीचे से अर्थात हम हमको नीचे से अर्थात राइट का स्थान दे रहा है, तो नीचे से मतलब कि पंद्रहवां रखना है और माइनस वन, इसको ऐड करिए तो तेरह और पंद्रह आपका अट्ठाईस होगा, माइनस वन घटाए तो हमको सत्ताईस मिला। अर्थात हम कह सकते हैं कि क्लास में कुल टोटल विद्यार्थियों की संख्या कितना है, सत्ताईस है। कितना है टोटल विद्यार्थी, सत्ताईस मजबूत है। तो दोस्तों ने देखिए ना कितना आसान क्वेश्चन है, इसलिए आप कंसेप्ट को समझ जाइए और ऐसे क्वेश्चन को देखते हैं चुटकियों में बना सकते हैं। तो इस पर आधारित और भी क्वेश्चन है, आइए उसको हम देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। ये दो क्वेश्चंस लिए हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके बाद आज जो हम कंसेप्ट बताए हैं ना वो टोटल क्लियर होंगे। देखिए पहला क्वेश्चन को लेते हैं। बोला है किसी कतार में मोनिका बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है, यदि कतार में कुल 25 लोग हैं, कितने लोग हैं, 25 लोग हैं, तो मोनिका का दाएं से कौन सा स्थान होगा। देखिए इसने मोनिका का बाएं से स्थान दिया है और हमसे को दाएं से पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, दाएं से पूछ रहा है कि कौन सा स्थान होगा। और हमको ये भी बताया कुल कतार में 25 लोग हैं, कितने हैं टोटल, 25 लोग हैं। ऐसे ऐसे क्वेश्चन को बनाना है तो हम आपको बताए थे, थोड़ा रिवाइज करिए जो अभी पीछे कंसेप्ट हम आपको बता कर गए हैं। अगर लेफ्ट और राइट से पूछें तो टोटल में से उनको पक्षांतर जो किए हैं उनको घटाते हैं, अर्थात अगर हमसे पूछ रहा है दाएं से राइट से, तो total minus left plus one, यही किए है ना, total minus left plus one, ये आपका कंसेप्ट है। और यहाँ पर रखते हैं टोटल आपको कुल कतार में 25 लोग हैं, 25 माइनस लेफ्ट अर्थात बाएं से आपको पंद्रहवां स्थान दिया है, अर्थात 15 प्लस वन करेंगे। यहाँ तक क्लियर हुआ ना? तो आप सिंपल कर लीजिए 25 एक 26 माइनस 15, अगर घटाएंगे तो आपका टोटली दोस्तों 11 आएगा। अर्थात कह सकते हैं कि मोनिका का दाएं से अर्थात दाएं से कौवा स्थान है, ग्यारहवां स्थान है, है ना। तो ये आपका कंसेप्ट क्लियर के साथ हो गया, ये आपका सही उत्तर भी हो गया, आपका ग्यारहवां होगा। क्या होगा? ग्यारहवां स्थान पर होगा, दाएं से मोनिका होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला किसी कक्षा में महेश का स्थान ऊपर से दसवां है तथा नीचे से बारहवां है, तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थियों की संख्या है, अर्थात टोटल विद्यार्थियों की संख्या पूछा है। ये तो बिल्कुल इजी है क्योंकि ऊपर से स्थान दिया और नीचे से भी स्थान दिया है, तो इसके लिए टोटल निकालने के लिए हम बोले थे left plus right minus one, यही करना है। तो लेफ्ट देख लीजिए, लेफ्ट से क्या है, तो ऊपर से नीचे से देखिए दसवां प्लस नीचे से है तो प्लस बारह कर लीजिए, माइनस वन कर लीजिए, आप घटाइए सिंपल बारह दस आपको होंगे बाईस माइनस वन घटाएंगे तो आपका इक्कीस। तो टोटल कक्षा में इक्कीस विद्यार्थी उपलब्ध हैं। कितने हैं? इक्कीस विद्यार्थी हैं। तो यहाँ से दोस्तों हमने जो आपको कंसेप्ट बताने का कोशिश किया है आपको अच्छी प्रकार से समझ में आया होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में, आज का जो पहला वीडियो था ये आपका श्रेणी परीक्षण था रैंकिंग का, इसमें आपको हम इतना कंसेप्ट बताने का प्रयास किए हैं और आशा करेंगे दोस्तों कि आपको ये कंसेप्ट अच्छे प्रकार से समझ में आए होंगे। और ये कंसेप्ट और ये क्वेश्चन आपके आने वाले जो भी NTPC के और railway के होने वाले एग्जाम हैं उसके लिए बहुत ही लाभदायक है और यहाँ से क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम आज के लिए बस इतना ही कहेंगे और आज के लिए बस इतना ही कंसेप्ट, और आगे आने वाले जो वीडियो हैं उनमें नेक्स्ट क्वेश्चंस को, टाइप वाइज क्वेश्चंस को लेके आएंगे और भी रैंकिंग में किस प्रकार से अच्छे अच्छे क्वेश्चंस या अच्छे अच्छे भारी क्वेश्चन हो सकते हैं उनको हम लोग करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए। धन्यवाद।